आज के दिन का ऐतिहासिक महत्व। आज के दिन 1653 में विश्वविख्यात ऐतिहासिक इमारत ताजमहल का निर्माण 22 वर्ष के निरंतर परिश्रम वर्ष के बाद हुआ था। आज के दिन 1540 में उदयपुर के मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के राजा महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। आज के दिन 1576 में महाराणा प्रताप और अकबर के बीच हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। आज के दिन 1947 में विश्व बैंक ने अपना पहला लोन फ्रांस को दिया। आज के दिन 2009 में नासा ने चांद पर पानी की खोज के लिए तो ही जान को भेजे। तो चलिए नजर डालते हैं आज के कुछ Current Affairs पर। कई देशों ने कोविड 19 को के लिए बौद्धिक संपदा संरक्षण की छूट के बारे में विश्व व्यापार संगठन से संपर्क किया है। हाल ही में अमेरिका ने कोविड 19 को के लिए बौद्धिक संपदा संरक्षण में छूट को समर्थन देने की घोषणा की। अमेरिकी वती ओ में छूट पर वार्ता को आगे बढ़ाएगा। सभी 164 डब्ल्यूटीओ सदस्यों को मसौदा पर सहमत होना चाहिए और कोई भी एक सदस्य से वीटो कर सकता है। क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर विश्लेषण ने कहा कि वर्ष 2101 दुनिया 2.4 सेल्सियस तक गर्म हो जाएगी या विश्व कार्यवाही से केवल 0.2 कम तापमान है। लेकिन ये अनुमान 2016 में हस्ताक्षरित जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते के तहत सहमत 1.5 डिग्री सेल्सियस लक्ष्य से बहुत अधिक है। इस रिपोर्ट ने यह भी सुझाव दिया कि 1.5 डिग्री सेल्सियस लक्ष्य अभी भी संभव है, लेकिन इसके लिए प्रमुख देशों से कार्यवाही की आवश्यकता है। डेनमार्क ने आधिकारिक रूप से एक कानून पारित किया है। यह कानून राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरनाक बाहरी एसबीआई की चटनी करने के लिए बनाया गया है। यह नया कानून डेनमार्क के 5G network के निर्माण के लिए चीन के हुआवे की बोली पर सुरक्षा चिंताओं के बाद बनाया गया है। हालांकि डेनमार्क ने सबसे बड़े दूरसंचार ऑपरेटर डीडीसी ने इस परियोजना के लिए हुआवे की बजाय एरिक्सन को चुना है। वर्षा ऋतु में बोई जाने वाली फसलों को भारत में खरीफ फसल कहा जाता है। उन्हें गर्मियों में मानसून की फसल के रूप में भी जाना जाता है। खरीफ की फसल आमतौर पर जुलाई में पहली बार इसकी शुरुआत के साथ दक्षिण पश्चिम मानसून के मौसम के दौरान बोई जाती है। अरहर, उड़द और मूंग इस मौसम की प्रमुख दालें हैं। कृषि मंत्रालय ने हाल ही में दालों के उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त करने के लिए एक विशेष कार्यक्रम नीति तैयार की है। व्हाट्सएप ने गोपनीयता नीति की शर्तों को स्वीकार करने के लिए 15 मई की समय सीमा समाप्त कर। जाने माने सितार वादक प्रतीक चौधरी का नई फोर वर्ष की आयु में कोविड 19 के कारण निधन हुआ। आरबीआई ने एसबीआई के एमडीएस जानकी राम की अध्यक्षता में दूसरे रेगुलेटरी रिव्यू अथॉरिटी की सहायता के लिए परामर्श समूह स्थापित किया। 30 अप्रैल को समाप्त में भारत की विदेशी मुद्रा भंडार पाइप पाइप five hundred fifty eight point zero two billion dollar तक पहुंच गई। एसबीआई आईबी जलवायु परिवर्तन पर केंद्रीय भारत में 100 मिलियन यूरो तक का निवेश करेंगे। भारत सरकार और यूरोपीय निवेशक बैंक पुणे मेट्रो रेल परियोजना के लिए 150 मिलियन यूरो की दूसरी किस्त के लिए वित्त अनुबंध पर हस्ताक्षर किया। इंटरपोल ने दुनिया भर में चोरी की गई सांस्कृतिक संपत्ति की पहचान करने में मदद करने के लिए ई डार्ट ऐप लॉन्च किया। डीएमके अध्यक्ष एम के स्टालिन ने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। आईएनआरसी नेता एन रंगास्वामी ने पुडुचेरी के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ हुई। टीकाकरण के बारे में डेटा प्रविष्टि की छुट्टी को कम करने के लिए एक मई से कोविन में फोर अंक की सुरक्षा कोड का उपयोग किया जाएगा। प्रसिद्ध संगीतकार वनराज भाटिया का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया। पत्रकार शेष नारायण सिंह का 70 वर्ष की आयु में निधन हुआ। डिस्ट्रीब्यूटर डिनायल ऑफ सर्विस हमला एक ऑनलाइन सेवा को बहुत ज्यादा ट्रैफिक भेजकर इसे अनुपलब्ध बना देता है। एक बड़े डोज बेल्जियम में 200 से अधिक संगठनों की वेबसाइट को प्रभावित किया, जिसमें सरकार, सांसद, विश्वविद्यालय और अनुसंधान संस्थान शामिल है। यमला 4 मई को शुरू हुआ था। टेनिस खिलाड़ी बारबोरा स्ट्रीकोवा ने संन्यास की घोषणा कर दी है। 35 वर्षीय बारबोरा स्टार को चेक गणराज्य की रहने वाली हैं। उन्होंने डब्ल्यूटीए यानी विमेन टेनिस एसोसिएशन की दो सिंगल खिताब खिताब जीता है। वे टॉप पर भी रह चुके हैं। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए सब विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अमेरिका की मॉडर्न वैक्सीन के आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी दे दी है। इसके साथ ही डब्ल्यूएचओ ने आपातकालीन प्राधिकरण की मान्यता प्राप्त करने के लिए मॉडर्न वैक्सीन पांचवा टीका बन गया है। मुंबई में मिशन सेवा लैब्स की शुरुआत की गई है। ये मुंबई नगर निगम द्वारा शुरू किया गया है। इसका मकसद तोड़ने वाली मृत्यु को रोकना है। इसका पहल के तहत कोविड 19 मरीजों को प्रोन पोजीशन में सोने का निर्देश दिया जा रहा है ताकि उनका ऑक्सीजन लेवल कम ना हो। इसके तहत इलाज कर रहे डॉक्टरों से कहा गया कि है कि मरीजों को उनके घर पर वीडियो कॉल पर बात करने दे। हाल ही में भारत में Facebook ने अपने ऊपर वैक्सीन फाइंडर टूल लॉन्च किया है। लोग Facebook पर जाकर इस वैक्सीन फाइंडर टूल के जरिए अपने नजदीकी के वैक्सीन सेंटर का पता लगा सकते हैं एवं वैक्सीन लगवा सकते हैं। भारत सरकार के साथ मिलकर Facebook यह काम कर रहा है। मारिया रेसा को यूनेस्को विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार के विजेता के रूप में 25,000 का पुरस्कार दिया जाएगा। हाल ही में दिल्ली सरकार ने 72 ब्लॉक राशन कार्ड धारकों को दो महीने का फ्री राशन देने तथा दिल्ली में जितने भी ऑटो और टैक्सी चालकों ने 5000 की मदद करने का फैसला लिया है।